Hello guys, welcome back to new video. आज की इस वीडियो हम लोग बात करते हैं कल एक्सपायरी के दिन क्या हो सकता है मार्केट में। स्टार्ट करते हैं BANKNIFTY में आज क्या हुआ, फिर डिस्कस करेंगे कि कल क्या हो सकता है। BANKNIFTY ने इनिशियली एक बहुत अच्छा डाउन मूव दिया था और वो डाउन मूव के बाद एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी दिया। अब आज हुआ क्या BANKNIFTY में, हमारी हम लोगों ने आई थिंक दो ट्रेड्स लिए और दोनों ट्रेड्स प्रीमियम के अंदर स्टॉप लॉस हिट हुई हैं। एंड आई थिंक कल भी एक ट्रेड हमारी स्टॉप लॉस हिट हुई थी। तो जो हम लोगों ने मई के स्टार्टिंग के सात आठ दिन बहुत अच्छे से स्टार्ट किए थे, एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं होता। पिछले दो दिन में तीन trades I think stop loss hit हो चुकी है, बट हम लोग रिस्क मैनेज कर कर चलते हैं। एंड यहाँ पर आज जो मेरी थिंकिंग थी वो मैं पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि हुआ क्या, होना क्या चाहिए था मेरे अकॉर्डिंग। अब गाइस आप लोगों को पता होगा, जो टाइम जो लोग बहुत टाइम से मेरे को फॉलो कर रहे हैं, I am a massive massive believer in one minute time frame gaps, right. अगर आप कभी भी चार्ट पर देखोगे तो एक मिनट का जो गैप होता है वो टेक्निकली इंट्राडे पे फिल होता है। अच्छा, हुआ क्या, जब मार्केट ने इस सपोर्ट को रिटेस्ट करने का ट्राई किया, यहां पर हम लोगों ने इस रेजिस्टेंस पर शॉर्ट किया, राइट, यहां पर, क्योंकि बहुत ऑब्वियस सी बात है, एक बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है एंड ये लॉजिक मेरे लिए बहुत ज़्यादा काम करा है एंड दैट्स वाई हम लोगों ने यहाँ पर इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था। अब यहाँ पर ये एक इतना बड़ा गैप एक मिनट की कैंडल पे इसने बहुत अच्छा गैप दिया, ठीक है। मार्केट अपनी मोमेंटम शो करता है। यहाँ पर जैसे ये गिर रहा था, राइट, अब ये यहाँ पर गिरा और गिरकर ये बहुत आई थिंक ढाई सौ तीन सौ पॉइंट से इस गैप से नीचे गिरा, बट इंट्राडे इस गैप को मार्केट ने फिल कर दिया। तो जितने भी आप इंट्राडे गैप्स देखोगे वो यूजुअली फिल हो जाते हैं। यूजुअली क्या 90% percent of the times I have seen कि वो फिल हो जाते हैं। एंड uh, फिर लोग बाद में पूछ रहे थे कि हम लोगों ने ऊपर की ट्रेड क्यों नहीं ली, even though it's a breakout, क्योंकि मेरे दिमाग में ये गैप भरा रह गया कि भाई ये एक गैप है नीचे और इस गैप को, ये गैप कुछ भी कर सकता है, राइट। मार्केट भले ऊपर जा रहा है जा रहा है जा रहा है, बट कभी भी वो इस गैप को फिल करने के लिए नीचे आ सकता है। अच्छा, दैट बीइंग सेड, कल के दिन के लिए अगर हम लोग BANKNIFTY को थोड़ा सा एनालाइज करें तो यहाँ पर हो सकता है कि एक डबल बॉटम पैटर्न हम लोगों को बनता हुआ दिख गया है, राइट। बहुत ही बड़े रेजिस्टेंस पर है BANKNIFTY और ये रेजिस्टेंस है पहले भी तीन बार BANKNIFTY नीचे को टूट चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर एक डबल बॉटम बनने के चांस हमारे पास बहुत अच्छे हैं और ये डबल बॉटम बन के बहुत अच्छा ब्रेकआउट दे भी सकता है। ये जो ब्रेकआउट देगा ये 34,800 के ऊपर देगा, राइट। अब 34,800 के ऊपर व्हाट आई बिलीव कि जैसा मार्केट चल रहा है, आज भी तीन बजे के बाद मार्केट ने एक शार्प मूवमेंट दिया नीचे की साइड का, बट बाद में उसको रिकवर कर लिया। व्हाट आई पर्सनली बिलीव कि क्या हो सकता है इस कि हम 34,800 को तोड़ें, 35,200 तक का यहाँ पर ये जो गैप है ये बेसिकली एक रेजिस्टेंस ही है। इस रेजिस्टेंस को हम लोग टेस्ट करें एंड उस रेजिस्टेंस से रिजेक्ट होके फिर हम लोग वापस से नीचे गिरना स्टार्ट करें। तो गाइज मोटा मोटा आप ये मान के चलो कि 34,800 बहुत अच्छा लेवल है, ठीक है। कल अगर हमको ये ऊपर जाता हुआ दिखेगा इसके ऊपर तो हम लोगों को बुलिश रहना है, एंड अगर लेटर हाफ में आपको 34,800 टूटता हुआ दिख गया तो फिर आप लोगों को एक्सपेक्ट करना है कि यहाँ से 34,500 हमको इजीली देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो BANKNIFTY के अंदर हम लोग को इस चीज का ध्यान रखना है। अभी भी मार्केट का जो ओवरऑल बायस है, अगर आप यूएस मार्केट्स को ट्रैक करो, अगर आप क्रिप्टो मार्केट्स को ट्रैक करो, ओवरऑल बायस जो है मार्केट का वो बियरिश साइड पर ही है। और ऐसा भी नहीं है कि मतलब सिक्सटी फोर्टी हो रखा है, वो एट्टी ट्वेंटी हो रखा है बियरिश साइड पे, ठीक है। तो अगर हम लोगों को कोई अच्छा मूव मिलता है तो हमारा इंक्लिनेशन उस पर शॉर्ट करने के लिए होना चाहिए। माइंडेड मार्केट बहुत ही ज़्यादा स्टॉप हंट्स दे रहा है। मैं पर्सनली तो नहीं ट्रेड कर पा रहा हूँ पिछले दो दिन से, एंड uh, अगर आप लोग ट्रेड कर पा रहे हैं बहुत अच्छी बात है, बट आप लोगों को स्टॉप हंट्स का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। सिमिलरली NIFTY की अगर हम लोग बात करें, एक मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम लोग देखें NIFTY का, आ, तो NIFTY आई थिंक बहुत अच्छा ब्रेकआउट दे सकता था, बट NIFTY ने टुवर्ड्स द एंड यहाँ पर एक हेड एंड शोल्डर लाकर पटक दिया। अब ये हेड एंड शोल्डर कुछ भी कर सकता है यहाँ से, एंड uh, इसकी जो नेकलाइन है वो 16,130 पर आ रही है, ठीक है। तो पहला जो हमारे पास एक बियरिश लेवल आ रहा है वो 16,130 का है। आ, कल अगर 16,100 टूटता है, ठीक है, 16,100 या 16,090 का एक, एक लेवल मान के चल लो बफर का, ये टूटता है तो हम 15,800 एक्सपेक्ट कर सकते हैं। क्यों एक्सपेक्ट कर सकते हैं उसके पीछे मैं आपको रीजन बता देता हूँ। अरे भाई भाई भाई, तीस मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम लोग बात करें, यहां से देखो आप, ठीक है, BANKNIFTY तो है ही बुलिश, BANKNIFTY ने आज भी बुलिश मूवमेंट दिया, कल भी बुलिश मूवमेंट दिया, बट दिक्कत कहां पर आ रही है NIFTY की तरफ से। अब NIFTY क्या कर सकता है और अपने साथ BANKNIFTY को क्या करवा सकता है। BANKNIFTY, अगर NIFTY कल नीचे जाता है तो BANKNIFTY का एक बहुत बड़ा मूव नीचे का पेंडिंग पड़ा हुआ है। सिंपल सा रीजन है, आप इस बात को देखो, यहां पर जब ये लो बना था तब ये आई थिंक सोलह हजार एक सौ अस्सी पे ये लो बना था, राइट। एंड सेम टाइम पे जब वो ड्रॉप आया था तब BANKNIFTY ने अपना लो बनाया था thirty three thousand nine twenty seven का। अब आप ये देखो कि मार्केट अभी भी 16,180 के पास है, NIFTY 16,000 अभी भी 16,180 के पास है, बट BANKNIFTY इस लो से ऑलरेडी 800 पॉइंट ऊपर जा चुका है। तो या तो BANKNIFTY को ये 800 पॉइंट नीचे की साइड को कवर करने पड़ेंगे या NIFTY को ऊपर जाना पड़ेगा तीन सौ, साढ़े तीन सौ पॉइंट्स, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को पहली चीज दिमाग में रखनी है। अच्छा, सिमिलरली 16,090 या 92 आप मान लो, ये बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट है मार्केट के लिए, थर्टी मिनट्स पर आज इसको तोड़ा था एंड उसके बाद इसको रिकैप्चर कर लिया। बट I do think कि कल अगर ये लेवल वापस से टूटता है तो हमारे पास जो नेक्स्ट लेवल ऑफ सपोर्ट है ट्रेंड बेस्ड फिबोनाची पे वो है 15,740। मैं मान रहा हूँ 15,800 is very much achievable and हम लोग इसको एक्सपेक्ट कर भी रहे हैं काफी टाइम से, तो ये आप लोगों को थोड़ा सा देखकर चलना है, ठीक है गाइस। बाकी की अपडेट्स आई थिंक आज मैं टेलीग्राम में अपडेट नहीं डाल पाया, बट आप लोग नीचे टेलीग्राम का लिंक है, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम के अंदर भी मैं कल अपडेट्स डालने का ट्राई करूंगा आप लोगों के लिए। So I think that's pretty much it from my side. I really hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। जाते हैं इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। I will see you guys in the next video. Take care, good bye, peace out.